Rose tree दो चार और।
दोस्तों, यहाँ पर कुछ संख्याएं दी हुई हैं और उन संख्याओं के आगे आपको एक चिन्ह दिख रहा होगा जो कि है घटा का चिन्ह, यानी कि माइनस का सिंबल। तो यह तो हम जानते हैं कि हमें यहाँ पर घटा करना है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो हमें उत्तर दिया हुआ है, लेकिन हमें यह बताना है कि आखिर हम किन संख्याओं को घटा करेंगे। तो हमें बताना है किन संख्याओं को घटाने पर यह संख्या मिलेगी। Which numbers will be subtracted to get this number? तो हमें एक एक करके देखना है कि किन दो संख्याओं को घटाने पर हमें यह संख्या मिलेगी। सबसे पहले देखते हैं कि यह जो संख्या है 40, आखिर ये किन दो नंबर को घटाने पर हमें मिलेगी। तो जब भी हम ऐसे कोई अंकों को घटाते हैं जहां पर इकाई भी हो और दहाई भी, तो हम सबसे पहले इकाई की ओर देखते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ भी इकाई देखते हैं। तो यहाँ इकाई में है शून्य, यानी कि ज़ीरो। अब जरा सोचिए कि कौन सी दो संख्याओं को घटाने पर हमें शून्य मिलेगा। अगर हम यहाँ नौ ले लें तो नौ में से हम ऐसा क्या घटाएं कि शून्य आए। जरा सोचिए, नौ में से कितने जाएंगे कि कुछ भी ना बचे। नौ में से अगर नौ चले जाएंगे तो शून्य बचेगा, तो यहाँ आएगा नौ। अब हम देखते हैं दहाई की ओर, यानी दस के समूह की ओर। तो यहाँ पर कुल मिला के चार दस के समूह जो हैं वो बचेंगे। तो ऐसे कौन सी संख्या हम ले सकते हैं जिनको घटाने पर चार आए। अगर मान लीजिए हम यहाँ पर चार है तो हम यहाँ ऊपर की ओर चार ही ले लें, तो यहाँ हम किसे घटाएंगे कि चार बचे। हम्म, सोचिए, चार में से ऐसा क्या जा सकता है कि चार बच जाए। अगर हमें चार में से चार ही बचाने हैं तो हमें उसमें से कुछ भी नहीं घटाना होगा, यानी कि शून्य। तो हमने देखा कि चार में से अगर शून्य गए तो बचेंगे चार, चार दस के समूह। तो हमने क्या देखा कि चालीस जो है वो कौन सी दो संख्याओं को घटाने पर आता है। एक तो उनचास यानी फोर्टी नाइन और दूसरा शून्य नौ यानी कि नौ, नाइन को घटाने पे, यानी नौ इकाई को घटाने पर। उनचास में से जब हम नौ को घटाते हैं तो हमें मिलता है चालीस। अब देखते हैं यह संख्या, यहाँ पर हमें कौन सी संख्या दी है, यह है सड़सठ। अब सड़सठ जो है यानी सिक्सटी सेवन जो है वो कौन सी दो संख्याओं को घटाने पर आता है। सबसे पहले हम इकाई देखते हैं। मान लीजिए मैंने यहाँ नौ लिया, तो नौ में से कितने घटेंगे कि हमारा सात आ जाए।
अगर दोस्तों हम यहाँ नौ बिंदियाँ ले लें, अब देखिए इन नौ बिंदियों में हम सात बिंदियों को अलग गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो हमारा उत्तर यह सात आना चाहिए। तो इन पूरी में से हमें बची हुई बिंदियाँ हटानी होगी ताकि हमारा उत्तर सात आ जाए। तो बची हुई बिंदियाँ हैं यह दो बिंदियाँ। तो हमें कितने घटाने होंगे नौ में से ताकि सात आ जाए? हमें घटाने होंगे आखिरी के दो। तो नौ में से कितने जाएँगे सात आने के लिए? नौ में से दो जाएँगे। तो नौ में से अगर दो चले जाएँगे तो बचेंगे सात। Nine minus two is seven. अब हम दहाई देखते हैं। अब दहाई में यानी कि जो दस दस का समूह है, वहाँ पे हमारा उत्तर आना चाहिए छः। तो हम किन दो संख्याओं को घटाएँगे कि छः आए? हम यहाँ पर भी ऊपर की ओर नौ ले लेते हैं और देखते हैं कि उनमें से कितना घटाएँगे कि यह छः आए। तो यहाँ पर भी हम नौ बिंदी बना लेते हैं। अब इसमें से हम छह बिंदियों को अलग गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब बची कितनी बिंदियाँ? बची है तीन बिंदियाँ। तो नौ जो है, अगर हमें नौ में से कुछ घटाना है कि छः आ जाए तो हम क्या करेंगे? अगर हमने छः को पहले से अलग गिन लिया था और बाद में लास्ट में तीन बिंदियाँ थी, तो अगर हम इस पूरे नौ में से यह तीन हटा दे तो हमारे पास छः बचेगा। तो नौ में से गए कितने? नौ में से गए तीन, तो हमारे पास बचा ये छः। तो जब नौ दहाई में से तीन दहाई जाती है तो बचता है छः दहाई, यानी कि सिक्स टेंस। तो दोस्तों हम जान चुके हैं कि सड़सठ जो है यह संख्या हमें कब कौन सी दो संख्याओं को घटाने पर मिलती है? अगर हम निन्यानवे और बत्तीस को घटाते हैं तो हमें मिलती है ये संख्या सड़सठ, यानी 99 माइनस थर्टी टू होते हैं 67। वैसे यहाँ पर कोई और संख्याएं भी आ सकती थी, हम अलग-अलग संख्याओं को घटाकर यह संख्या ला सकते हैं। अब आप बताइए कि बत्तीस संख्या जो यहाँ मौजूद है वो किन दो अंकों को घटाने पर हमें मिलेगी?